नमस्ते and welcome back to my cooking blog. आज की रेसिपी बहुत ही ज़्यादा खास है क्योंकि त्यौहार आ रहा है, स्पेशली गणेश चतुर्थी। तो आज हम बनाएंगे गणपति बप्पा के फेवरेट मोदक, जो कि काफ़ी तरीके से बनाए जाते हैं। तो आज हम इसको सिर्फ गुड़ से बनाएंगे, मतलब ना तो हम चीनी का इस्तेमाल करेंगे, ना ही रवा और ना ही किसी आटे वगैरह का। तो हम गुड़ से बहुत ही टेस्टी और हेल्दी मोदक बना करके तैयार करेंगे। और यहाँ पर ये जो गुड़ है, मैंने लगभग एक कटोरी के लगभग मैंने इसको कसेंगे। तो आप इसको कद्दूकस कीजिए जिससे कि आपको बाद में आसानी रहेगी। तो यहाँ पर अंदाजे से मैंने एक कटोरी के लगभग जो गुड़ था उसको अच्छी तरीके से कद्दूकस कर लिया है। और अगर बाद में ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है तो आप थोड़ा सा और एक्स्ट्रा भी कर सकते हैं। मेज़रमेंट मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहाँ पर जाकर चेक कर सकते हैं। तो जो इक्वल क्वांटिटी है ना मोदक बनाने की, वो आपको अच्छे से समझ आ जाएगी। तो यहाँ पर यहाँ पर मैं थोड़ी सी इलायची ले रही हूँ, जो कि फ्लेवरफुल रहती है किसी भी मिठाई में, सब चीज़ों में। तो इसको अच्छे से छील लेंगे और हम इसको पीस लेंगे। तो मोदक बहुत ही तरीके से बनाया जाता है, कभी रवा का, आटे का या फिर बेसन का। तो आज मैं थोड़े सा डिफरेंट स्टाइल में आपको मोदक बनाकर दिखा रही हूँ, जिससे कि बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। आप इसको लंबे समय तक, मतलब 10 से 15 दिन के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। तो यहाँ पर हमारी जो इलायची का पाउडर है उसको भी हमने कूट लिया है अच्छे से। चलिए तो अब हम कढ़ाई को चढ़ा देंगे। और अभी हमें यहाँ पर मतलब जो हमारा मोदक है उसको बनाने से पहले कुछ थोड़े से और काम करने हैं। तो दो चम्मच, मतलब दो छोटे चम्मच के लगभग हम यहाँ पर देसी घी डालेंगे। घी बहुत ज़्यादा अभी नहीं डालेंगे क्योंकि अभी हम ड्राई फ्रूट्स को फ्राई कर रहे हैं। तो ड्राई फ्रूट्स फ्राई करते समय मैंने देखा अगर आप ज़्यादा घी या फिर तेल डालते हैं ना, वैसे तो हम लोग घी में ही उसको तलते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा घी में अगर तलते हैं ना तो वो चटक के ऊपर आने लग जाते हैं, जिससे हाथ वगैरह जलने का भी डर रहता है। इसलिए थोड़े से घी में ही हम लोग ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर हमारे जो बादाम है, आठ से दस हमने बादाम लिए हैं। आप ये ऑप्शनल है, आप इसको ज़्यादा भी ले सकते हैं या तो फिर इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो आठ से दस हमने काजुओं को भी अच्छे से फ्राई कर लिया है गोल्डन ब्राउन होने तक, और इनको भी एक कटोरी में निकाल लेंगे। तो ड्राई फ्रूट्स आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा या फिर इसको स्किप भी कर सकते हैं, जैसे भी आपको खाना पसंद है मोदक के साथ में। चलिए इसी घी में हम वापस से दो कटोरी के लगभग बेसन ऐड करेंगे। बेसन अगर थोड़ा सा दरदरा होगा तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होगा, लेकिन मेरा यहाँ पर बेसन जो है वो काफ़ी महीन है, तो दो कटोरी बेसन ऐड किया है। अब मैंने यहाँ पर थ्री फोर्थ कप कटोरी के लगभग घी लिया है। तो अभी एक साथ घी को नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके घी को डालेंगे जितना बेसन हमारा इसमें एब्जॉर्ब कर पाए।
तो जितना ही मैंने एक कटोरी मैंने गुड़ लिया है, दो कटोरी बेसन लिया है और एक चौथाई कप के लगभग घी लिया है। तो जो भी मेज़रमेंट है सब एक ही कटोरी से मैंने किया है। तो आप जितना भी क्वांटिटी करें, मतलब कम या ज़्यादा, एक ही तरीके से आप मेज़रमेंट करें। तो यहाँ पर इसको अच्छी तरीके से मिला देंगे, जितने भी लम्स पड़ रहे हैं अच्छी तरीके से पहले घी में उनको मिलाते जाएंगे। अब हम इसमें वापस से दो से तीन छोटे चम्मच के लगभग घी और ऐड करेंगे और इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो जो बेसन है हमको धीमी आंच पर फ्राई करना है। आपको पता है कि अगर आप बेसन तेज़ आंच पर या फिर मीडियम हाई पर भी फ्राई करेंगे तो वो बहुत जल्दी जलने लग जाएगा और उसमें स्मेल आने लग जाएगी। तो यहाँ पर देखिए धीरे धीरे करके लो फ्लेम पर भूनते जाएंगे, जैसे हम बेसन के लड्डू में भूनते हैं ना, बस वैसे ही। अब वापस से मैंने दो से तीन छोटे चम्मच और घी ऐड किया है और अब हम आप इसको दिखाएंगे आपको कि ये एकदम से थोड़ा सा गीला गीला सा लगने लगेगा। मतलब हमें बहुत ज़्यादा गीला नहीं करना है, हल्का सा, जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ ना, बस ऐसे ही टेक्सचर करना है। और अब हम इसको पाँच से सात मिनट और अच्छे से भूनेंगे जब तक कि इसका कलर ना चेंज हो जाए और इसमें बढ़िया सी बेसन वाली खुशबू ना आ जाए, जैसे कि जब हम लोग बेसन के लड्डू बनाते हैं बस वैसे ही। तो याद रहे आप इसको छोड़ें नहीं, बराबर चलाते रहें, वरना ये तले पर चिपकने लग जाएगा। और ये आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हुआ है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कटोरी के लगभग Grated नारियल, मतलब कोकोनट। यहाँ पर मैंने बाजार वाला लिया है, अगर आपके पास में कोकोनट है तो आप उसको कद्दूकस मतलब Grated कर लीजिए घर से, नहीं तो आप इसको रेडीमेड भी ऐड कर सकते हैं। तो इसको ऐड करने के बाद सिर्फ दो मिनट बेसन के साथ में भूनेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि बेसन हमारा ऑलरेडी काफ़ी गर्म है। गैस का फ्लेम अब आप ऑफ कर दीजिए और इसको दो मिनट बेसन के साथ में भून सकते हैं। तो ये अपने आप से ये देखिए सेटल हो गया है। तो अब हमें इसको ज़्यादा भी भूनने की ज़रूरत नहीं है। अब हम क्या करेंगे, बेसन को गैस के फ्लेम से हटा देंगे और इसको साइड में रख देंगे और एक बार अच्छे तरीके से और मिलाते रहेंगे, जिससे कि जो हमारा बुरादा है ना नारियल का, वो अच्छे से सेट हो जाए। अब इसको पाँच से सात मिनट आराम से रख देंगे किनारे। और आप देख सकते हैं जो हमने गुड़ को कद्दूकस किया था वो लगभग एक कटोरी है। और तब तक हमारा बेसन हल्का सा ठंडा हो रहा है, जब तक हम ड्राई फ्रूट्स को कट कर लेते हैं। तो ये बिल्कुल भी ऑप्शनल है। और हाँ, बैटर जो है हमारा मिक्सचर जो है बेसन का, उसको पूरा ठंडा नहीं हो जाने देना है, हल्का सा मतलब सिर्फ पाँच मिनट के लिए ठंडा हो जाने दें। और यहाँ ड्राई फ्रूट्स भी कंप्लीट हो गए हैं। बेसन जो है अभी हमारा काफ़ी गर्म है, तो अब हम इसमें अपना गुड़ है जो ऐड कर देंगे। तो गुड़ को एकदम गरम गरम में ऐड नहीं करना है, पाँच मिनट आप इसको रेस्ट कर लेने दें, फिर गुड़ को ऐड करें। और गुड़ को इसलिए हमने कद्दूकस किया था जिससे कि इसमें लम्स ना पड़े और ईजिली ये बेसन के साथ में मैश हो जाए। तो अगर आपको गुड़ मिठास कम लगती है तो थोड़ा सा गुड़ और कद्दूकस करके आप इसमें डाल सकते हैं, लेकिन बैटर को थोड़ा सा गर्म ही रखें, तभी ये सारी चीज़ें अच्छे से मेल्ट हो जाएंगी।
और ये देखिए, ये आराम से जो था हमारा गुड़ मेल्ट हो गया है। तो हम इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे, जो इलायची हमने कूट के रखी थी उसको ऐड कर देंगे। तो ये बिना गुड़, सॉरी बिना चीनी, बिना चाशनी के बनने वाले मोदक हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा हेल्दी हैं, टेस्टी हैं। इससे मतलब कोई भी दिक्कत नहीं है। तो इन सबको डालने के बाद में हम अच्छे से मिला देंगे। और मिश्रण जो है अभी काफ़ी गर्म है, तो अच्छी बात है कि गर्म ही रहने दें और गुनगुना जब रहेगा ना, हल्का सा छूने लायक, तभी आप मोदक इसमें बनाते रहें तो बहुत अच्छी तरीके से मोदक बन जाएंगे, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी, फैलेंगे भी नहीं। और ये देखिए मिश्रण एकदम तैयार है, बहुत गीला नहीं है, बहुत सूखा नहीं है। तो अब हम बिना किसी देर के मोदक बनाना स्टार्ट कर लेंगे। इसको बहुत ज़्यादा देर नहीं छोड़ेंगे क्योंकि ये मिश्रण है अपने आप आराम से ठंडा होता जाएगा। तो यहाँ पर मोदक के जो प्यारे प्यारे से मोल्ट हैं वो भी तैयार हैं। और बस अब हम धीरे धीरे करके जो हमारे मोल्ट हैं उसमें थोड़ा थोड़ा घी डालेंगे, मतलब कि हल्का सा एक एक बूंद, जिससे कि जब हम मिश्रण को ऐड करें बैटर को तो वो बिल्कुल भी चिपके नहीं मोल्ट में। तो ये छोटी छोटी सी ट्रिक है जो आपको मोदक बनाने में बहुत ही ज़्यादा काम आएगी और हमको याद करना है। तो यहाँ पर मिश्रण को थोड़ा सा इस तरीके से कर लेंगे और मिश्रण को थोड़ा थोड़ा करके डालें, मतलब जो पहला वाला पार्ट है ना, कोने वाला पार्ट है, उसमें डाल के उंगली से अच्छे तरीके से आप इसको दबाते जाएं, जिससे कि ये अच्छे से शेप में आ जाए। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ना कि जो आगे का शेप है ना वो टूटने लग जाता है अगर हम इसको अच्छी तरीके से कॉर्नर्स में नहीं दबाते। तो थोड़ा सा बैटर डालें, अच्छी तरीके से उंगली से दबा के इसको सेट कर लें, फिर थोड़ा-थोड़ा बैटर और डालते रहें। और याद रहे अगर आप ड्राई फ्रूट्स इसको बीच में ऐड करेंगे तो बहुत ही अच्छा होगा। मैंने तो सारे मतलब मिश्रण में ऐड कर दिया है, तो उससे और भी अच्छा देखने में लगेगा। तो ये देखिए अच्छी तरीके से इसको भर दें और टाइटली दबा दें। अब धीरे से जो हमारा मोल्ट है मोदक का उसको ओपन करेंगे और आप देखेंगे बहुत ही प्यारे शेप में हमारे मोदक बनकर के तैयार हो जाएंगे। तो ये काफ़ी अच्छी टेक्निक है, काफ़ी अच्छी ट्रिक लगी मुझे, क्योंकि बेसन गुड़ सभी के घर में ईज़िली अवेलेबल रहता है। आप इसको कभी भी बना सकते हैं। गणेश चतुर्थी आ रही है तो, तो एक बहाना है, आप इसको बिना गणेश चतुर्थी के भी तैयार करके रख सकते हैं। और आप इसको फ्रिज में रखेंगे तो हफ्ते मतलब 10 से 15 दिन आराम से चलेंगे। और याद रहे आपको बेसन को अच्छी तरीके से भूनना है लो फ्लेम पर। बस बहुत छोटी छोटी सी ट्रिक्स हैं जो मैंने आपको पहले भी बता दी हैं। और आपको अगर वीडियो पसंद आया हो मोदक का तो वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें, जिससे कि सभी को ये बहुत ही ईजी और टेस्टी हेल्दी मोदक की रेसिपी का पता लग सके। तो यहाँ पर मैंने दो मोदक ऑलरेडी बना करके तैयार कर लिए हैं, आप देख सकते हैं कितने इजी हैं। और अगर आपके घर में बड़े बच्चे हैं तो आप उनको भी ये काम दे सकते हैं, तो बच्चों को भी मोदक बनाना बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है।
तो इसी तरीके से सारे मोदक हम बना करके तैयार कर लेंगे और ये मिनटों में, मतलब कि 10 से 15 मिनट में मोदक बन करके तैयार हो जाएंगे। तो इस गणेश चतुर्थी अगर आपको बहुत ज़्यादा झंझट नहीं करनी है, गणपति जी को अच्छा सा भोग लगाना है, तो इस रेसिपी को ज़रूर से फॉलो कर लीजिएगा। और यहाँ पर मोदक को मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ, एकदम बहुत ही टेस्टी मोदक बनकर तैयार हुए हैं। ये देखिए, बिल्कुल भी टूट नहीं रहे हैं, जैसे बनने चाहिए बस वैसे ही बने हैं। तो यहाँ पर प्लेटिंग कर लेंगे। तो रेडी हो गए हैं हमारे गणपति बप्पा के लिए उनके फेवरेट मिठाई मोदक। तो आप भी ज़रूर से बनाइए। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब प्लीज़ कर दीजिएगा और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप अपना ध्यान रखिए। Happy Ganesh Chaturthi. Thank you so much. Bye bye.